Wireless charging. दोस्तों आप सब लोगों ने सुना होगा wireless charging किस तरीके से धीरे धीरे पॉपुलर हो रही है, मोबाइल फोन्स में धीरे धीरे देखने को मिल रही है, iphone में देखने को मिल रही है। और एप्पल वालों को तो इतना कॉन्फिडेंस आ गया है कि एप्पल अपने बॉक्स से चार्जर निकाल के अब तो पोर्ट भी गायब करने वाली है, सोच रही है कंप्लीटली true wireless charging के ऊपर हम चले जाएं। अभी xiaomi का आपने रिसेंट एग्जाम्पल सुना होगा true wireless charging का, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था, तो link is in the I button, उसको जाके चेकआउट कर सकते हो कि किस तरीके से काम करती है। हालांकि उनका कंसेप्ट भी अच्छा था कि आपको बस कमरे के अंदर एंटर होना है और आपका जो फोन है वो ऑटोमेटिकली charge होने लगेगा। काफी कमाल की चीज है ना ये। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि जो चार्जिंग का जो फ्यूचर है थोड़ा सा ब्राइट हो सकता है, लेकिन फिर भी अभी तक जो wireless charging है ना वो स्टैंडर्ड नहीं बन पाई और अभी तक पॉपुलर नहीं हो पाई है, स्पेशली अगर मैं बात करूं इंडिया में। तो वह आखिर इसका रीजन क्या है, किस तरीके से चीज काम करती है और क्या फ्यूचर हो सकता है, सबके बारे में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो अगर अभी तक नहीं किया है तो। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं wireless charging के बेसिक कंसेप्ट की। देखा है तो कंसेप्ट बहुत ही ज़्यादा पुराना है, निकोल टेस्ला इसके ऊपर बहुत लंबे समय से काम कर रहे थे। लेकिन अगर हम बात करें तो मोबाइल फ़ोन में पिछले 10 साल पहले से इंप्लीमेंट होना शुरू हुआ है। नोकिया के फ़ोन्स में इसकी शुरुआत आपको देखने को मिली थी। और बेसिक कंसेप्ट ये था, एक कॉइल एक चार्जर के अंदर होगी, एक कॉइल फ़ोन के अंदर होगी और दोनों को आपस में अच्छे तरीके से अलाइन कर दिया जाएगा और आपका जो फ़ोन है वो वायरलेसली charge होता रहेगा। काफ़ी कमाल का कंसेप्ट था ना कि wireless charging पे आप उसे charge कर सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम ये थी ये कोई ट्रू wireless नहीं था, यानी कि फ़ोन तो चार्जर के पास रखा ही जाएगा, बस फ़ोन के अंदर जो हम केबल लगाते हैं ना वो ना लगा के फ़ोन को हम एक पैड के ऊपर रखेंगे। यार ये सिंपल सा कंसेप्ट था और इसके ऊपर आपको मल्टीपल चार्जिंग के स्टैंडर्ड देखने को मिले। लेकिन जो सबसे पॉपुलर स्टैंडर्ड है ना वो है qi चार्जिंग का standard. Samsung, Apple, Google, LG जितनी भी बड़ी कंपनीज के सभी फोन्स आते हैं ना सब qi चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। और एक रेगुलर स्टैंडर्ड रहता है जहां पे क्या रहता है, कॉइल्स का यूज किया जाता है और आपस में अलाइन करना पड़ता है। सेम iphone के अंदर भी यही केस होता है। लेकिन प्रॉब्लम ये रहती है कि जो एफिशिएंसी रहती है इस चार्जिंग मैकेनिज्म के अंदर वो इतनी ज़्यादा नहीं है। मतलब आप लोगों को तो पता है कि रेगुलर चार्जिंग पहले स्लो होती थी, फिर धीरे धीरे फास्ट होने लगी, लेकिन जो wireless charging था ना वो पहले भी स्लो थी, आज भी वायर्ड चार्जिंग से स्लो होती है। और ये सबसे बड़ी दिक्कत है, यानी कि wireless charging में ऐसा नहीं होता कि आपकी जो प्योर एनर्जी होती है वो वायरलेसली ट्रांसमिट हो जाए, ऐसा नहीं है। उसके अंदर एनर्जी लॉसेस वगैरह भी होते हैं, कई बार हीट के फॉर्मेट में होते हैं, कई बार दूसरे फॉर्म्स में होते हैं, लेकिन हाँ एनर्जी पूरी तरीके से कन्वर्ट नहीं हो पाती और एनर्जी लॉस आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। अब इसका नुकसान क्या है, फ़ोन लेट charge होगा, बिजली का बिल ज़्यादा आएगा और सबसे ज़रूरी चीज़, इसको इंप्लीमेंट करना फ़ोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ता है। आप लोगों को मालूम है कि wireless charging को कोई कंपनी अपने फ़ोन के अंदर इंप्लीमेंट कर रही है 3-4 हज़ार रुपये फ़ोन की कीमत इंक्रीज कर सकते हैं, क्योंकि फ़ोन के अंदर जो इंजीनियरिंग होती है, जो बैक पैनल होता है, वहाँ पे उन्हें कॉइल मैकेनिज्म वाली चीज़ को फिट करना पड़ेगा। जी हाँ, और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि मेटल बैक के अंदर पॉसिबल नहीं है, इसके लिए आपको पीछे की तरफ ग्लास बैक या फिर प्लास्टिक बैक को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, तभी जो wireless charging है वो आपको देखने को मिलेगी। और तो और बात करें तो फोन की कीमत तो ज़्यादा कर ही देता है, लेकिन इसके साथ साथ ये कि wireless charger की कीमत भी ज़्यादा रहती है। और wireless charger तो एक ऐसी चीज़ है जो बॉक्स के अंदर तो कभी आया भी नहीं, और अब तो रेगुलर चार्जर भी जाने वाला है धीरे धीरे फोन के बॉक्स के अंदर। और लग रहा है कि अब धीरे धीरे क्या होगा कि कंपनी है ना अपने खुद के wireless charger निकाल के प्रमोट करेंगी और लोगों को फोर्स करेंगे कि जिस तरीके से अभी ईयरफोन के लिए जो ट्रू wireless एयरपॉड्स वगैरह होते हैं ना आपके wireless ईयरफोन, वो परचेज करो, वैसे अब यही केस होने वाला है कि आपको wireless charger भी अलग से परचेज करना पड़ेगा। जी हाँ, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि wireless charger भी महंगे नहीं आते। और टेक्निकली देखा जाए तो wireless charging फीचर है ना, ये सस्ते फ़ोन या मिड रेंज का फीचर नहीं, ये बिल्कुल ही फ्लैगशिप का फीचर है। इवन ये फ्लैगशिप भी ऐसा वाला फ्लैगशिप है कि 40-50 हज़ार के ऊपर का फ़ोन खरीदोगे तब आप उसमें से wireless charging एक्सपेक्ट कर सकते हो। 30-40 हज़ार के फ़ोन तक भी wireless charging का नामो निशान आपको देखने को नहीं मिलता। और सबसे ज़रूरी चीज़ ये कि wireless charging फ़ोन के अंदर डाल भी दी ना, तो आखिर कितने लोग हैं जो wireless charging का यूज़ करते हैं? लेस देन 1% पीपल होते हैं जो कि wireless charging को यूज़ करते हैं। और काफ़ी सारे लोग तो मैंने ऐसे देखा है फ़ोन के अंदर wireless charging का फीचर है लेकिन वो wireless charging को यूज़ करते ही नहीं है, क्योंकि डॉकिंग स्टेशन नहीं है उनके पास, कोई चार्जिंग पैड नहीं है, लेना भी नहीं चाहते, कहीं मिल गया तो कर लिया तो कर लिया। और इसका और पीछे का मेन रीज़न ये भी है कि इंडिया में wireless charging कोई इतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। इंडिया में कोई wireless charger इतने ज़्यादा रेडिली अवेलेबल नहीं मिलते। आपको पावर प्लग सॉकेट देखने को मिल जाएगा, चार्जिंग स्टेशन देखने को मिल सकते हैं काफ़ी पॉपुलर जगहों पे, लेकिन wireless charging कहाँ देखने को मिलती है? अमेरिका जैसी कंट्री में रेगुलर कॉफी शॉप के अंदर भी आपको wireless charging स्टेशन आपको देखने को मिल जाएगा, जो डेस्क होती है, टेबल्स होती है, वहां पे आप उसे charge कर सकते हैं फोन को। इस टाइप के कंसेप्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन इंडिया में अभी भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा दूर है, क्योंकि मेजोरिटी पॉपुलेशन के पास जो फोन्स उनमें wireless charger नहीं है, और उसमें से भी जिन फोन लोगों के पास wireless charging वाले फोन्स हैं उनमें से बहुत ही कम लोग हैं जो कि एडिशनली wireless charger खरीद के उस पर इन्वेस्ट करते हैं और उसके अंदर अपने फ़ोन को charge करते हैं। ये एक बात है। एप्पल ने यही ट्रेंड चेंज करने की कोशिश करी थी अपने iphone के साथ, जब एप्पल ने iphone 10 के अंदर Air पावर को होता है ना उसे इंट्रोड्यूस किया था। लेकिन Air पावर एक ऐसा कंसेप्ट था जहां पे देखा जाए वो इतने अच्छे तरीके से मार्केट में आ भी नहीं पाए, क्योंकि उसके अंदर डिजाइन में काफ़ी ज़्यादा फ्लॉज था और उसमें कंसेप्ट ये था कि फ़ोन को आप किसी भी एंगल पर रखो आपका जो फ़ोन है वो charge होने लगेगा। लेकिन आज भी एप्पल इस समय में काम कर रही है उस पर, और देखते हैं आने वाले फ्यूचर में क्या पता Air पावर देखने को मिल जाए। और एक और इंपॉर्टेंट बात यह कि अभी जब एप्पल के लेटेस्ट iphone 12 से उन्होंने एक चार्जर को बॉक्स से हटाया ना, तो wireless charging का एक नया मैकेनिज्म वो लेके आए जो कि था मैगसेफ, जो कि मैग्नेटिकली अटैच हो जाता है फोन के ऊपर और फोन को वायरलेसली चार्जिंग प्रोवाइड करने की कोशिश करता है। यार ये भी कंसेप्ट था जिसे एप्पल ने प्रमोट किया था। ऐसे ही xiaomi है, xiaomi की जो wireless charging technology आपने अभी देखी है ना, जिसके अंदर जेब में फ़ोन आप लेके घूमते रहो और आपका जो फ़ोन है अगर कमरे के अंदर एंटर हो गया ऑटोमेटिकली charge होने लगेगा। ये एक अच्छी टेक्नोलॉजी है, प्रूफ ऑफ कंसेप्ट अच्छा है। इस टाइप का एप्लीकेशन आपको पहले भी देखने को मिल चुके हैं, ऐसा मैंने अपने उस वीडियो के अंदर बात करी थी।
लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आपको बता देने वाला हूँ, वो ये है कि wireless charging को जब इस तरीके से इंप्लीमेंट किया जा रहा है तो जो स्लो wireless charging है वो हो रही है। अब xiaomi ने यहाँ पे क्लेम किया है कि जो चार्जिंग होगी ना वो होगी 5 वॉट पे। अब 5 वॉट पे आजकल के जितने भी android फोन्स होते हैं सबके अंदर 4000 mAh के ऊपर की बैटरी है। 5 वॉट किसी चार्जिंग से आपको कितना टाइम देखने को मिलेगा, और अभी ये भी नहीं पता है कि एग्जैक्टली इसके अंदर एनर्जी लॉस कितना होगा, हेल्थ के ऊपर इसका क्या इफेक्ट वगैरह पड़ सकता है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। डेफिनेटली इस टाइप की चीज़ें फ्यूचर में देखने को मिलेंगी, लेकिन जब ये सेफ हो जाए और फास्ट हो जाए तब इसका मजा आ सकता है। खैर ये सारी बातें अलग हो जाती है, लेकिन बात आती है आज भी wireless charging पूरी तरीके से standard नहीं बन पाई है और आज भी कंपनीज है काफ़ी सारी धीरे धीरे इनोवेशन लाने की कोशिश कर रही है। ओप्पो अपना Air वूक लेके आई थी, जिसे वन प्लस ने वॉप wireless charging नाम से OnePlus 8 Pro में इंट्रोड्यूस किया था, जो कि 30 वॉट की wireless charging को लेकर आता। कंसेप्ट काफ़ी अच्छा था, लेकिन फिर भी सवाल आ जाता है कितने OnePlus 8 Pro के यूजर्स हैं जो कि उस wireless charging का यूज करते होंगे। एक सवाल है सोचने वाला, कोई भी OnePlus 8 Pro का यूजर अगर आपको मिले उससे पूछना क्या वो उस wireless charging को यूज करता भी है कि नहीं करता। काफी कमाल की चीज है ना ये भी। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह कि आज भी हम वेट कर रहे हैं किसी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन का, कोई भी टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू का, जो कि wireless charging के जमाने में हो, जो कि इसको अफोर्डेबल बनाए, सस्ता भी बनाए, इसके साथ साथ यहाँ पे इसको एनर्जी एफिशिएंट भी बनाए और एफिशिएंटली फोन की बैटरी धीरे धीरे charge होने लगे और यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिले, कॉस्ट इफेक्टिव भी हो और इसके अंदर आपको जो पोर्टेबिलिटी वो देखने को मिले और इसको वाइडली अडॉप्ट किया जा सके। 10 साल के अंदर अंदर भी अभी तक हम इस चीज़ को अचीव नहीं कर पाए हैं। अभी भी ट्रेडिशनल मैकेनिज्म के ऊपर चीज़ें काम कर रही हैं। अभी भी देखते हैं कि आने वाले 4-5 साल में क्या कहानी हो सकती है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आने वाले समय में जो एप्पल वो कंप्लीटली पोर्टलेस iphone के ऊपर जाने वाला है और फोन के अंदर आपको जो लाइटनिंग पोर्ट होता है वो देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन वो ट्रूली रिलाई करेगा wireless charging के ऊपर। तब देखते हैं कि ये किस तरीके से इस ट्रेंड को आगे बढ़ाता है। आने वाले समय wireless charging फ्यूचर तो होगा, लेकिन अभी ये अपनी जगह नहीं बना पाए, क्योंकि अभी देखा तो इस standard में काफी ज्यादा कमियां हैं, ये अभी परफेक्ट नहीं है। आने वाले समय में वेट करना पड़ेगा कि किस तरीके से standard परफेक्ट हो पाता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों को मैंने बताया कि आखिर क्यों wireless charging अभी तक standard नहीं बन पाई है, लेकिन शायद आने वाले फ्यूचर में कहानी पूरी तरह से बदल सकती है। इस बारे में आप लोगों की क्या राय है, क्या लगता है कि wireless charging अच्छे तरीके से standard बन पाएगी? ये बात नीचे कमेंट में बता सकते हो। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो अभी तक नहीं किया तो अपने दोस्तों साथ भी शेयर कर सकते हो इस वीडियो को, और मेरे को Twitter Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। आप सुनते हो नेक्स्ट वन में। Good bye.